Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, cardigan, koti, jacket, gents half sweater, full sweater, jacket, बच्चों के all project, cap, blanket, girls sweater, girls top आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने टू के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने फोर फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, लास्ट में दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक दो, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, लास्ट में दो फंदे सीधे आ जाएंगे और लास्ट वाला फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। फ्रंट साइड से देखिए पैटर्न की थर्ड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे। अब नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है। तो देखिए ऐसे स्पेस में आएंगे, तो देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में ऐसे सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे इस तरीके का, फिर दो फंदे सीधे, एक दो, फिर देखिए ऐसे स्पेस में फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे।
अब नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब देखिए ऐसे स्पेस में ये फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर दो फंदे सीधे, फिर हमने एक फंदा बनाना है मीडियम लूज। तो देखिए ऐसे स्पेस में आएंगे, ऐसे नीचे आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे। अब देखिए फिर यहाँ पे पैटर्न आएगा, तो देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल, ऐसे स्पेस में आना है, नीचे फर्स्ट होल छोड़ना है, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, फिर दो फंदे सीधे। फिर देखिए ऐसे स्पेस में आएंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे। लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे आएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा अपनी साइड। अब देखिए एक्स्ट्रा फंदा हम बिना बुने उतारेंगे। नेक्स्ट हमने दो फंदे उल्टे बुनने, फिर देखिए एक्स्ट्रा फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट देखिए ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको बिना बुने उतारेंगे, फिर दो फंदे उल्टे, एक्स्ट्रा फंदा बिना बुने, फिर दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक्स्ट्रा फंदा बिना बुने, दो फंदे उल्टे, फिर एक्स्ट्रा फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे कर लेंगे। अब नेक्स्ट देखिए ये पैटर्न वाले फंदे आ जाते हैं, इन चारों फंदों को हम एक साथ बुनेंगे और दो फंदे बनाएंगे। तो देखिए इन चारों फंदों में हमें बैक साइड की तरफ से सिलाई डालनी है और एक फंदा बना लेना है। एक फंदा हो गया। फिर इन चारों फंदों में सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और दूसरा फंदा बना लेंगे। ये देखिए, ये चार फंदों से हमने दो फंदे बना दिए। अब नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे। अब इन चार फंदों को एक साथ बुनेंगे और इनसे हमें दो फंदे बनाने हैं। तो ऐसे देखिए चारों फंदों में बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और देखिए एक फंदा बना लेंगे। फिर सीधी साइड से इन चार फंदों में सिलाई डालेंगे और दूसरा फंदा बना लेंगे। अब नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे। अब नेक्स्ट हमारे ये चार पैटर्न वाले फंदे आ जाते हैं, इन्हें एक साथ बुनेंगे और दो फंदे बनाएंगे। तो देखिए बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे, एक फंदा बना लेंगे। फिर इन चारों फंदों में सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और देखिए दूसरा फंदा बना लेंगे। धागा अपनी साइड, लास्ट के दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर दो फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवन्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं छह सिलाइयों के पैटर्न को बार-बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.